डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे seventh class chapter two Oxford maths में से जो हमारा चैप्टर चेकअप है उसको, ठीक है। चैप्टर चेकअप फर्स्ट जो है अब वो आपका कंप्लीट करवा दिया है मैंने ऑलरेडी। इसमें है फर्स्ट फाइंड द फॉलोइंग। हमने क्या करना है, डिवीजन करनी है। यहाँ पर जो डिवीजन के क्वेश्चंस दिए गए हैं तो आपको एक जो बेसिक रूल इसमें ध्यान रखना है वो है कि जब भी हम डिवाइड करते हैं तो ये है हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट, ये है सेकंड, जिससे हमें डिवाइड करना है। तो आपने क्या करना है, इसको रेसिप्रोकल करना है सेकंड वाले को। हर एक क्वेश्चन में चाहे कैसी भी स्टेटमेंट हो, सेकंड वाला ही रेसिप्रोकल होगा, फर्स्ट वाला कभी नहीं होता है। तो दो स्टेप इसमें हमें करने हैं। एक तो फर्स्ट, फर्स्ट जो स्टेटमेंट है उसको सेम रखना है आपने, उसके बाद यहां पर इसको रेसिप्रोकल कर देना है टू बाई वन, ठीक है। रेसिप्रोकल मींस न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर, और जो डिवाइड है उसकी जगह पे आ जाएगा मल्टीप्लाई। फिर आपने देखना है कि यहां पर ये जो डिवीजन का साइन होता है ना डियर स्टूडेंट्स, डिवीजन का साइन एक बॉर्डर होता है, इससे जो ऊपर और नीचे वाले हैं वही आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर सकते हैं, जो दोनों सेम लेवल पे हैं। अगर दोनों ऊपर वाले हैं या फिर दोनों नीचे वाले, ये आपस में एक दूसरे को कैंसिल नहीं करते हैं, सिर्फ ऊपर वाला नंबर नीचे वाले को ही कैंसिल कर सकता है अगर कैंसिल होता है तो। अब यहां पर कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा है तो आपने क्या करना है, ऊपर वाले को ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई, नीचे वाले को नीचे वाले के साथ, और इसका आंसर लिख देना है टू वन जा टू और थ्री वन जा थ्री, तो आपका आंसर आ गया टू बाई थ्री। इसी तरह से यहां पर हम देखते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट को एज इट इज रखना है, सेकंड वाले को रेसिप्रोकल फोर बाई वन और डिवाइड हो जाएगा मल्टीप्लाई। जब रेसिप्रोकल कर देते हैं तो मल्टीप्लाई में हो जाता है। अब एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है, और डिवाइड बाय वन है उसको लिखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट वाले में भी सेम वे में करेंगे, ten multiply three by one, ten three जा थर्टी, इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट अगर आप देख रहे हैं ध्यान से तो five multiply three by two हो जाएगा। यहाँ पे भी कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है तो इसके नीचे वन लगा के इसको सॉल्व कर देते हैं। फाइव थ्री जा fifteen divide by two one जा टू, ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट वाले में मिक्स फ्रैक्शन आ गया है ना स्टूडेंट्स, तो मिक्स फ्रैक्शन को पहले सॉल्व कर लेते हैं। फोर टू जा एट और एट प्लस वन नाइन, तो ये हो गया नाइन बाई फोर, और इसको मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे एट बाई वन। यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है, देख रहे हो ना आप, फोर की टेबल में एट कैंसिल हो रहा है, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो कितना आ जाएगा नाइन टू जा एटीन, ठीक है, ये हमारा आंसर है। लास्ट वाले में एट बाई थ्री, यहां पर पहले डिवाइड ही रखेंगे क्योंकि अभी मिक्स फ्रैक्शन इसका सॉल्व करना पड़ेगा। टू वन जा two plus one three, three by two. अब इसको सॉल्व कर देते हैं, eight by three multiply two by three. अब यहां पर अगर आप देख रहे हैं ध्यान से तो ये कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा क्योंकि ये सेम लेवल पे है, ये भी एट टू जा सिक्सटीन डिवाइड बाई थ्री थ्री जा नाइन आ जाएगा। नेक्स्ट पार्ट देखो, जी पार्ट में मिक्स फ्रैक्शन है दोनों के दोनों स्टूडेंट्स, तो पहले इसको सॉल्व करते हैं। फाइव टू जा ten plus one eleven by five. अभी डिवीजन ही रखेंगे इसको क्योंकि रेसिप्रोकल के बाद चेंज होता है। फोर वन जा four plus three seven divide by four. अब इसको सॉल्व करते हैं, eleven by five multiply four by seven, कुछ कैंसिल हो रहा है? बिल्कुल नहीं, तो इलेवन फोर जा forty four divide by seven five जा थर्टी फाइव, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट वाले में सिक्स थ्री जा eighteen plus two twenty divide by three, multiply नहीं, अभी डिवाइड ही रखना है इसको। टू वन जा two plus one three by two.
सॉरी टू टू जा four plus one five by two, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव बाई टू। नेक्स्ट अब स्टेप क्या होगा, ट्वेंटी बाई थ्री, ये तो एज इट इज रहेगा, इसको मल्टीप्लाई और इसका हो जाएगा रेसिप्रोकल टू बाई फाइव। अब कुछ कैंसिल हो रहा है फाइव की टेबल में, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो कितना आ जाएगा फोर टू जा एट डिवाइड बाई थ्री वन जा थ्री, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट वाले में देखो फर्स्ट स्टेटमेंट तो एज इट इज रहेगी, नेक्स्ट वाले में थ्री थ्री जा nine plus one ten by three, तो इसको चेंज करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव, डिवाइड में कुछ नहीं है तो वन लगा दो, मल्टीप्लाई में थ्री बाई टेन, अब कैंसिल हो रहा है ना, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो ये आ गया थ्री बाई टू, ठीक है। इसी तरह से इसको सॉल्व कर देना dear students, five by six divide by two one जा two plus one three, three by two. अब इसको चेंज करते हैं हम तो ये आ जाएगा five by six multiply two by three, कुछ कैंसिल हो रहा है बिल्कुल, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, और कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा, फाइव वन जा फाइव डिवाइड बाई थ्री थ्री जा नाइन, तो ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। इनमें देखें students, write down next three numbers in the series after identifying the pattern in each series. यहाँ पर कुछ सीरीज दी गई हैं, वैसे टोटल सिक्स पार्ट है, अभी मैंने थ्री लिखे हैं यहाँ पर। तो इसमें क्या करना है, हमें इस सीरीज को ध्यान से समझकर इसके अगले तीन नंबर्स क्या होंगे वो हमें बताना है डियर स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान दे रहे हैं तो इसमें ये देखो जो होल नंबर यहाँ पे होल पार्ट है वो है फाइव फाइव फाइव, फिर फोर फोर, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। फिर उसके बाद यहाँ पर टू बाई थ्री है, यहाँ वन बाई थ्री, यहाँ टू बाई थ्री, यहाँ वन बाई थ्री, बीच में जो है वो एक होल नंबर आया फाइव। तो यहाँ पे देखो फाइव, फिर फाइव, फिर फाइव, तो तीन बार है, फोर फोर दो बार आ चुका, तीसरी बार हम यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है, तीसरे नंबर में फोर लिख दिया। अब फोर के साथ यहाँ पर क्या आएगा, देखो टू बाई थ्री आया, फिर वन बाई थ्री आया, फिर सिंगल फाइव आया, तो यहाँ पे टू बाई थ्री आ गया, बिल्कुल वन बाई थ्री भी आ गया, तो अब सिंगल फोर आएगा, तो यहाँ पे हम डिवीजन वाला साइन नहीं लगाएंगे, तो इस एरिया में क्या आएगा सिर्फ फोर, ठीक है। फिर नेक्स्ट वाला नंबर देखते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट वाला नंबर जो है इससे देखो फाइव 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 तीन बार आ चुका, फिर एक नंबर कम हो गया, फोर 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 तीन बार आ चुका, एक नंबर कम कर दो थ्री आ जाएगा, ठीक है। और यहां से फिर से सेम यही दोनों इसके साथ लगाएंगे, एक बार तो लगेगा टू बाई थ्री और एक बार आ जाएगा three into one by three, ठीक है। इस तरह से आपने पैटर्न को कंप्लीट कर देना है। नेक्स्ट वाले में अगर आप ध्यान दे रहे हैं, कुछ जो है वो सिंपल फ्रैक्शन में है, कुछ मिक्स फ्रैक्शन में है, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन को सॉल्व करो एक बार। तो ये स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बन जाएगी, फाइव यहां पर हो जाएगा टू टू जा four plus one five by two, ठीक है ना। नेक्स्ट वाले में फोर वन जा four plus one five by four, और नेक्स्ट है five by eight five by sixteen, ठीक है। अब आप एक चीज नोट कर रहे हो, ऊपर तो सबके फाइव है, नीचे क्या है देखो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा कितना होता है, तो ये आ जाएगा फाइव बाई थर्टी टू, ठीक है, सोलह दूनी बत्तीस। फिर थर्टी टू टू जा कितना होता है सिक्सटी फोर, ठीक है। फिर फाइव का फाइव ऊपर रहेगा, सिक्सटी फोर टू जा कितना होता है वन ट्वेंटी एट, ठीक है। इस तरह से इस पैटर्न को कंप्लीट कर देना है। तो थोड़ा सा हमें ध्यान से समझने की जरूरत है। जैसे इसमें अगर आप देख रहे हैं तो यहां पर ये मैं समझा देता हूँ कैसे आएगा आपको। तो यहाँ पर आप देखें फोर वन बाई सिक्स लिखा हुआ है, है ना, यहाँ पे है four one by three, four one by two. अब आप देख रहे हैं ये जो फ्रैक्शन वाला पार्ट है उसमें डिनोमिनेटर अलग अलग है। अगर हम इसको सेम कर दें तो ज़्यादा आसानी से हम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे सिक्स है तो क्या इसको सिक्स बना सकते हैं हम? बिल्कुल। कैसे? टू से मल्टीप्लाई करके। तो लेकिन टू से मल्टीप्लाई ऊपर और नीचे दोनों जगह करना है आपको। तो बच्चों ये स्टेटमेंट हो जाएगी कुछ इस तरह से, फोर वन बाई सिक्स कोमा लगा के इसको हम लिख सकते हैं फोर टू बाई सिक्स। क्यों लिख सकते हैं? देखो टू से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दे, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, कैंसिल करोगे तो दोबारा वन बाई थ्री बनेगा ना। ऐसे ही इसको फोर, इसको टू को सिक्स बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करें? थ्री से। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, इसके भी नीचे सिक्स बना दिया हमने। इसको बनाते हैं फोर, टू, इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, ऊपर और नीचे सेम से टू थ्री जा सिक्स। अब देखो नीचे सिक्स बन गया। अब आप एक चीज नोट करो, साथ में आ रहा है फोर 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 फोर, लेकिन ऊपर नीचे भी सिक्स है, है ना। ऊपर क्या आ रहा है? वन टू थ्री फोर, तो यहां पे क्या आ जाएगा? फोर, फोर के बाद फाइव बाई सिक्स। अब अगला जो नंबर आएगा ना स्टूडेंट्स, वहां पे आपने ध्यान देना है, वो हो जाएगा six by six. Six by six तो कंप्लीट वन हो जाएगा, तो फोर यहाँ पे ऑलरेडी है, तो कहना क्या चाह रहा हूं मैं, सिक्स बाई सिक्स इस तरह से हो जाएगा। तो ये कैंसिल होकर वन हो जाएगा, तो फोर प्लस वन कितना हो जाएगा? Six, sorry four plus one five. यहाँ पे फोर था तो यहाँ आना था फोर सिक्स बाई सिक्स, इसकी जगह पे हम लिखेंगे फाइव, क्योंकि ये कंप्लीट फ्रैक्शन हो गया इसलिए ये फाइव हो जाएगा। अब दोबारा से यही पैटर्न रिपीट हो जाएगा, फाइव, फाइव के बाद क्या आ जाएगा? फाइव वन बाई सिक्स, ठीक है, फाइव वन बाई सिक्स। तो ये आपका पैटर्न कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट पार्ट में देखो स्टूडेंट्स, डी पार्ट में यहाँ पर मिक्स फ्रैक्शन है, तो इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो फोर टू एट और वन नाइन बाई फोर, ठीक है, नाइन बाई फोर। अगर आप इस पैटर्न को मैच कर रहे हो नाइन बाई फोर, फिर आ गया nine by sixteen, nine by sixty four, तो किस क्या इंक्रीमेंट हो रहा है? फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। नीचे वाली स्टेटमेंट बढ़ रही है लेकिन ऊपर सबके नाइन आएगा। यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे भी नाइन है, यहाँ पे भी नाइन है, यहाँ पे भी नाइन, तो यहाँ लिखेंगे नाइन नाइन और नाइन, ठीक है, डिवाइड का साइन लगा दिया हमने। उसके बाद यहां पर आप देखें फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर फोर जा कितना आएगा? टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, यहां गया nine by two fifty six. Two fifty six को फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा वन जीरो टू फोर, ठीक है, और इसको फोर से करेंगे तो ये आ जाएगा फोर जीरो नाइन सिक्स, ठीक है, तो ये आपका पैटर्न कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वाले में अगर आप ध्यान दे रहे हैं ऊपर थ्री आ रहा है सबके, तो ऊपर हम लिखेंगे थ्री थ्री और थ्री, ठीक है, ये लिख दिया हमने। और इसके बाद नीचे आप देखें थर्टी टू था, सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन था एट हो गया, एट था फोर हो गया, तो डिवाइड टू कर रहे हैं हम, सिक्सटीन के डिवाइड में टू करेंगे कितना आएगा? एट, एट के डिवाइड में टू करेंगे कितना आएगा? फोर, फोर के डिवाइड में टू करेंगे तो कितना आएगा? फोर के डिवाइड में टू करेंगे तो टू आएगा, टू के डिवाइड में टू कर दिया तो कितना आ जाएगा? टू टू जा, सॉरी टू के डिवाइड में टू करेंगे तो वन आएगा, तो मतलब three by one, three by one को थ्री ही लिखेंगे हम, बाई वन लिखने की जरूरत नहीं होती है। और फिर यहां जो वन आएगा, वन के डिवाइड में टू करेंगे तो कितना आएगा? वन डिवाइड बाई टू। अब डिवाइड का डिवाइड कहां चला जाता है? ऊपर। तो ये स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बन जाएगी, वन और ऊपर चला गया टू, तो ये हो जाएगा सिक्स। तो मतलब फर्स्ट डैश में तो आएगा थ्री बाई टू, सेकंड वाले में थ्री और थर्ड वाले में सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट आप देखें, एटीन टू बाई थ्री है, फिर एटीन रह गया, है ना, सेम नंबर है लेकिन यहां से ये हमने गायब कर दिया। फिर सेवनटीन आया, इससे एक कम हो गया वन बाई थ्री, फिर एक कम हो गया सिक्सटीन टू बाई थ्री, ठीक है। यहां पर आने के बाद टू बाई थ्री वाली जो स्टेटमेंट थी, ध्यान दे रहे हो, रिपीट हुई ना टू बाई थ्री वाली स्टेटमेंट, और टू बाई थ्री वाली स्टेटमेंट के बाद सिंगल नंबर है जो यहां पे था वही, तो यहां पे जो है वही का वही सिक्सटीन आ जाएगा यहां पर, ठीक है। उसके बाद सेम नंबर आने के बाद एक कम हुआ, एटीन के बाद सिक्सटीन हुआ, सेवनटीन हुआ, तो यहां से एक कम करेंगे तो फिफ्टीन, और इस नंबर के साथ क्या आया वन बाई थ्री, तो यहां लिख देंगे वन बाई थ्री। फिर इसके बाद देखो यहां से फिर एक नंबर कम हो रहा है, सिक्सटीन आ रहा है, तो यहां पे हम लिखेंगे फोर्टीन, और फोर्टीन आ गया, साथ में आ गया two by three, two by three, ठीक है। तो ये आपका पैटर्न कंप्लीट हो जाता है इस तरह से। नेक्स्ट थर्ड में देखो students, in the given number series write the next four numbers. जैसे हमने प्रीवियस पार्ट में किया सेम वैसे ही हमें इसमें नेक्स्ट फोर नंबर्स लिखने हैं। तो बिल्कुल ही सिंपल है, देखो थ्री बाई फोर है, ठीक है, फिर वन वन बाई टू, फिर टू, मतलब एक नंबर इंक्रीज हुआ, टू वन बाई फोर, फिर थ्री आ गया। अब थ्री के बाद फिर से इसको रिपीट कर दो, थ्री थ्री बाई फोर, ठीक है। फिर उसके बाद देखो यहां पे कोई नंबर नहीं था तो एक इंक्रीज हो गया, वन आ गया, तो इसको एक इंक्रीज कर दो फोर, और यहां पर सेम ये लगा दो वन बाई टू, ठीक है। नेक्स्ट वाले में फिर से वन था तो टू हो गया, तो एक इंक्रीज हुआ है, यहाँ फोर है तो यहाँ हम कर देंगे फाइव, और यहाँ पे साथ में क्या आएगा वन बाई फोर, तो यहाँ पे लिख देंगे वन बाई फोर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक नंबर इंक्रीज हुआ, हुआ ना, और इससे एक ज्यादा आ गया, तो इससे एक ज्यादा कर दो सिक्स, तो ये आपका पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट करते हैं, करना है सॉल्व द फॉलोइंग एक्सप्रेशंस। अब ये जो एक्सप्रेशन है इसमें डिवाइड भी है प्लस भी है, तो आपको ध्यान रखना है डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन पहले सॉल्व होगा, फिर प्लस और माइनस सॉल्व होगा। तो यहाँ पर इनके बीच में प्लस है तो इसको एज इट इज रखेंगे डियर स्टूडेंट्स, सेवनटीन प्लस यहाँ पे डिवीजन है तो डिवीजन को सॉल्व करने का मेथड क्या बताया मैंने आपको, फर्स्ट स्टेटमेंट को तो एज इट इज रखो और सेकंड वाले का रेसिप्रोकल कर दो और ये हो जाएगा मल्टीप्लाई में चेंज, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा आपका इलेवन बाई सेवनटीन प्लस ऊपर वाले को ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई, फिफ्टी फोर जा सिक्सटी डिवाइड बाई सेवनटीन वन जा सेवनटीन। अब यहाँ पे आपने ध्यान रखना है, वैसे तो प्लस करने के लिए एलसीएम निकालने की जरूरत होती है, लेकिन अगर डिनोमिनेटर सेम हो तो डायरेक्ट ऊपर वाले को हम प्लस कर सकते हैं, इलेवन प्लस सिक्सटी, तो आपका आंसर आ जाएगा सेवेंटी वन बाई सेवनटीन, ठीक है। नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट को सॉल्व करते हैं, इसमें मिक्स फ्रैक्शन है, तो पहला काम हम करेंगे मिक्स फ्रैक्शन को सॉल्व करने का। फोर फाइव जा twenty plus one, twenty one by four divide by two three जा six plus one, seven by three minus four three जा twelve plus two, fourteen by three plus five three जा fifteen plus one, sixteen by three multiply three two जा six plus one, seven by two, ठीक है, ये आ गया। अब हम देखते हैं कहाँ कहाँ डिवीजन है, यहाँ पे डिवीजन है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है, तो पहले इनको सॉल्व करेंगे। डिवीजन को सॉल्व करने के लिए फर्स्ट नंबर सेम आएगा, मल्टीप्लाई में इसका रेसिप्रोकल थ्री बाई सेवन, ठीक है, माइनस फोर्टीन बाई थ्री, यहाँ पे ऑलरेडी मल्टीप्लिकेशन है, कुछ कैंसिल हो रहा है बिल्कुल, थ्री वन जा टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, एट सेवन जा कितना होता है Fifty six divide by three, ठीक है। अब इसको भी सॉल्व कर दो, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है, और कुछ सॉल्व नहीं हो रहा, तो थ्री थ्री जा हो जाएगा nine divide by four minus fourteen divide by three plus fifty six divide by three, ठीक है, ये नंबर्स आ गए। अब आप क्या कर सकते हो, अब आप इन तीनों को एक साथ सॉल्व कर सकते हो। कैसे? तीनों का एलसीएम लेके, तीनों का एलसीएम आएगा ट्वेल्व, ठीक है, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है, तो थ्री की नाइन से, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री की टेबल में ट्वेल्व आता है फोर पे, तो फोर की फोर्टीन से करेंगे फिफ्टी सिक्स प्लस थ्री की टेबल में आता है फोर पे, तो फोर की फिफ्टी सिक्स से करेंगे फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी फोर फाइव जा ट्वेंटी और टू ट्वेंटी टू, ठीक है, ये आ गया। अब आप देखें यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, माइनस का फिफ्टी सिक्स है, पहले प्लस वालों को सॉल्व करोगे आप, इसको रब कर देते हैं एक बार। पहले जो प्लस वाले हैं, प्लस वाली स्टेटमेंट कौन सी है, ट्वेंटी सेवन और two twenty four, two twenty four, और इसमें हम लोग क्या कर देंगे प्लस ट्वेंटी सेवन। ध्यान रखना कभी इनको प्लस कर दो पहले, ऐसे नहीं करना, ये माइनस वाली स्टेटमेंट अलग है, तो इसको प्लस करो, टू सेवन प्लस फोर इलेवन का one carry, two two four और वन फाइव, तो यहाँ पे आ गया टू फिफ्टी वन। अब इसमें से फिफ्टी सिक्स को माइनस कर दो तो ये आ जाएगा इलेवन माइनस सिक्स फाइव, फोर बच गया फोर्टीन माइनस फाइव नाइन, यहाँ पे वन, तो one ninety five divide by twelve, ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ में देखो, how many months are there in two by five of a century. Century होता है डियर स्टूडेंट्स हंड्रेड ईयर्स, ठीक है। अब हमें तो निकालने मंथ्स, तो वन ईयर में कितने मंथ्स होते हैं ट्वेल्व, तो ट्वेल्व से उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, हमें बताना है how many months are there in two by five of, of का मतलब होता है multiply, of a century. Century के लिए हंड्रेड लेना है, अब हंड्रेड तो ईयर्स है, तो मंथ में कन्वर्ट करने के लिए ट्वेल्व से और मल्टीप्लाई कर दोगे, तो अब जो कैंसिल होता है कर दो, फाइव की टेबल में फाइव टू जा टेन, जीरो एज it is. अब इनकी मल्टीप्लाई करेंगे, टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर्टी होता है, फोर्टी को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दोगे तो यह आ जाएगा फोर एटी मंथ्स, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। बात समझ आ रही है? सेम वे में next, how many seconds are there in two by three, two by three of, of का मतलब मल्टीप्लाई टू आवर्स। अब यहां पे टू आवर्स है तो टू, लेकिन सेकंड में कन्वर्ट करना है तो वन आवर में कितने सेकंड होते हैं और कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी मिनट, और वन मिनट में कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटी सेकंड, ठीक है। तो इसलिए दो बार हमने सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया, पहले सिक्सटी से जब मल्टीप्लाई किया तो ये मिनट में कन्वर्ट हो गया, फिर दोबारा सिक्सटी से किया तो सेकंड्स में। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, कुछ कैंसिल होता है बिल्कुल, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, जीरो एज it is, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट सिक्स जा एट सिक्स जा फोर्टी एट, जीरो एंड जीरो, ठीक है, और ये आ गया सेकेंड्स में आंसर आपका, ठीक है। इस तरह से इसको कंप्लीट कर लेना है। नेक्स्ट सेवेंथ की स्टेटमेंट देखो students, a designer uses two by three metre of cloth, इतना कपड़ा जो है एक डिजाइनर यूज करता है to stitch a dance costume, एक डांस कॉस्ट्यूम बनाने के लिए two by three metre cloth जो है वो यूज हो रहा है। If 150 such dance costume are needed, अगर इस तरह की 150 डांस कॉस्ट्यूम हमें चाहिए तो how many metre of cloth will designer be using, तो कितना कपड़ा वो डिजाइनर यूज करेगा टोटल, तो उसके लिए कैसे निकालेंगे, तो यहां लिखेंगे हम cloth for one dance costume, एक कॉस्ट्यूम के लिए कितना कपड़ा यूज होता है, टू बाई थ्री मीटर। तो यहां पे लिखेंगे cloth needed for 150 such costumes कितना आ जाएगा, टू बाई थ्री मल्टीप्लाई 150, ठीक है। तो थ्री पे थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, जीरो, फिफ्टी टू जा कितना हो जाएगा, हंड्रेड मीटर। तो ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, देखिए students, these, uh, there are 120 seats in the balcony of a theatre, एक थिएटर की बालकनी में 120 सीट्स बनी हुई हैं। If these are, these 120 seats are one by five of the total number of seats, मतलब टोटल सीट्स का सिर्फ ये जो 120 सीट्स हैं वो वन बाई फाइव पार्ट है, तो what is the total number of seat, तो टोटल नंबर ऑफ सीट हमें बतानी है। तो वो कैसे आएंगे डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम लिखेंगे टोटल, सॉरी पहले हम लिखेंगे one by five, one by five of total seats, कितना है one by five of total seats, 120, ठीक है। मतलब टोटल सीट का अगर वन बाई फाइव करते हैं तो हमारे पास, अ, सीट्स कितनी आती हैं, वन, वन ट्वेंटी, जो कि बालकनी में है। अब वन बाई फाइव ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, टोटल सीट्स, टोटल सीट्स, ठीक है, इज इक्वल टू 120। अब आप देखें टोटल सीट अगर हमें निकालनी है तो इसके साथ वन बाई फाइव है मल्टीप्लाई में, तो जो डिवाइड में होता है वो इस तरफ अगर हम शिफ्ट करते हैं तो राइट में तो मल्टीप्लाई में जाता है, तो यह आ जाएगा total seats is equal to 120 multiply five by one, तो मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा 600 सीट्स, ठीक है। तो टोटल सीट्स कितनी है उसमें थिएटर में 600। Dear students, a tree is standing behind a building, एक बिल्डिंग के पीछे एक पेड़ है, two by five of the height of a tree can be seen, और उसकी पूरी हाइट का, उस ट्री की पूरी हाइट का टू बाई फाइव पार्ट जो है वो सीन मतलब देखा जा सकता है, rest is hidden by the building, और बाकी जो है वो बिल्डिंग के पीछे छुपा हुआ है। The building is 9 metre high, what is the height of tree, तो इसका थोड़ा इमेजिनेशन करते हैं हम डायग्राम से। मान लीजिए ये हमारा ट्री है, ठीक है, इस तरह से, तो ट्री यहां पर है और इसके आगे जो है एक बिल्डिंग बनी हुई है, ठीक है, कोई भी घर लगा लेते हैं, तो ये हमारी हो गई बिल्डिंग। अब इस बिल्डिंग के अंदर जो छुपा हुआ हिस्सा है, अब इससे पीछे इतना हिस्सा तो छुप गया ना, अगर हम यहाँ पे स्टैंड होके देख रहे हैं ठीक है, अगर हम यहां से देख रहे हैं इसको तो यहां से क्या दिख रहा है हमें, सिर्फ ये हिस्सा दिखाई दे रहा है, ऊपर वाली हाइट, ये वाला हिस्सा इसके पीछे छुप गया। ठीक है, और बिल्डिंग की हाइट है नाइन मीटर, मतलब यहां से लेके यहां तक जो पेड़ है वो नाइन मीटर है। ठीक है, जो हिडन हाइट है वो नाइन मीटर है, और जो देखा जा सकता है वो हमें पता नहीं है कितना है। हमें टोटल हाइट इसकी निकालनी है। अब टोटल हाइट निकालने के लिए देखो फ्रैक्शन तो दे दिया हमें जो हाइट सीन मतलब देखी जा सकती है, और हाइट दे दी जो हमें हिडन है, तो हम दोनों को सेम करेंगे। अब हम फ्रैक्शन वो वाला लेंगे जो हिडन हाइट का फ्रैक्शन है। वो कैसे आएगा, टोटल फ्रैक्शन होता है फाइव बाई, देखो टू बाई फाइव है ना, तो टोटल फ्रैक्शन हो जाएगा फाइव बाई फाइव। तो हम यहां पे निकालेंगे fraction of hidden height, hidden height का फ्रैक्शन कितना आएगा, वो कैसे आएगा, फाइव बाई फाइव, ये तो हो गया टोटल फ्रैक्शन माइनस जो फ्रैक्शन यहां पे है टू बाई फाइव, तो ये हो जाएगा थ्री बाई फाइव। ठीक है, अब हमें ये पता चल गया कि जितनी हाइट ये है ना, इसका फ्रैक्शन कितना है थ्री बाई फाइव। तो इसका अब हम यूज करेंगे कैसे, three by five of total height, या फिर यहां पे टोटल की जगह हम यूज करते हैं height of tree, three by five of height of tree is equal to nine metre. ठीक है, ये हमें गिवन है, यहां पे कंफ्यूज नहीं होना है। बहुत से बच्चे यहां पे टू बाई फाइव ही ले लेते हैं, तो आपने ध्यान देना है टू बाई फाइव वो हाइट है जो देखी जा सकती है, जबकि नाइन मीटर वो हाइट है जो हिडन है। ठीक है, हिडन हाइट नाइन मीटर है, तो इसलिए हमने हिडन फ्रैक्शन निकाला। यहाँ पे ऑफ का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, तो ऑफ की जगह हम लेते हैं मल्टीप्लाई। अब हाइट ऑफ ट्री हमें निकालना है, तो इसके साथ ऊपर मल्टीप्लाई में थ्री है, नीचे फाइव है, तो फाइव इधर ऊपर चला जाएगा, थ्री इधर नीचे चला जाएगा, तो हाइट ऑफ ट्री कितनी आ जाएगी, height of tree, height of tree आ जाएगी नाइन, जो डिवाइड में था फाइव वो ऊपर आ जाएगा और ऊपर वाला थ्री नीचे, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन मीटर इसकी हाइट आ जाएगी। ठीक है, इसी के साथ आपका ये chapter checkup for chapter two complete होता है। तो देखते रहिए हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।